ओर बहुत धन्यवाद अध्यक्ष महदे जी आज मैं मानिय प्रदान मंत्री श्री नरेंज मोधी जी के नेत्रित्प में मानिय ग्री मंत्री श्री अमिट शाह जी दौरा प्रस्तुत जम्मू कश्मीर पुनर गठन विधैक 2019 और जम्मू और कश्मीर आरक्षन दूसरा संशोधन विध्यक 2019 के समर्थन में खड़ा हुआ हूँ अध्यक्ष माउदय अपने कॉंग्रेस के मित्रों को सुनने के बाद एक बाद तो समझ में मुझे आ गई मैं चमपारन से आता हूँ कि क्यों महात्मा गांधी चाहते थे कि 1947 के बाद कॉंग्रेस पूरी तरह से खत्म हो जाए क्योंकि इनकी जो सोच है वह पूरी की पूरी बदल चुकी है अध्यक्ष माउदय आधुनिक भारत के इतिहास जो है वह 90 वर्षों का इतिहास है और वह आजादी की जो लड़ाई शुरूई थी वह 1930 के लाहौर में जो कॉंग्रेस का राष्टी अधिवेशन रावी नदी के सट पर हुआ था वही से इसकी सही मानने में शुरुआत होती है जब 31 डिसंबर 1929 को जब हम लोगों ने यह मांग किया था कि अखंड भारत को पुर्ण स्वराज दिया जाए और स्वतंतिता का जंडा फराई था और 26 जनवरी 1930 को हम लोगों ने आजादी की शपत ली थी लेकिन आज जो कॉंग्रेस कर रही है वह उससे बिलकुल अलग है और एक और बात मैं आज तक सुनते रहा हूँ इस लोग सभा में पिछले 11 वर्षों से कटेक हमने केवल किया हमने किया आजादी में हमने किया दूसरे किसी को यह आजादी में जो कुर्बानिया थी उसको यह मानने को तैयार नहीं होते हैं आज यह इसिहासिक विध्यक जो है वह मैं उन तीन पिडियों को जो मेरी सबसे पहली पिडियी थी उसको मैं श्रद्धांजली के रूप में आज मैं रखता हूँ जो हमारे अखिल भारतिय हिंदू महासभा के जितने भी कारे करता थे जो की जेल जाना पसंद किये पूरी तोर पे लड़ाई लड़ी उस पे मेरे दादा को खुद आज़वन कारावास हुआ था लेकिन कभी हम लोग ने कॉंगरेशी टैग वाला स्वतंता सेनानी का तकमा लेना पसंद नहीं किया आज मैं उन सभी को मैं आश्रत दांजली देने के लिए जहां पर इकटा हुआ हूँ अध्यक्ष महोदें 15 अगस्त 1947 की पूरु संध्या को माननीय प्रधान मंत्री पूरु प्रधान मंत्री शेटल विहारी बाच पहीजी ने एक कविता लिखी थी उन्होंने कहा था 15 अगस्त का दिन कहता आजादी अभी अधूरी है सपने सच होने बाकी है रावी की शपत ना पूरी है जिनकी लाशों पर पक धरकर आजादी भारत में आई वे अब तक है खाना बदोश गमकी काली बदली चाही आज भी जो जम्मु कश्मीर में कहा है सतर साल बाद भी वो खाना बदोश है उनको इंसाफ दिलाने का यह बिल आया है और इसके लिए मैं माननी है प्रदान मंत्री और ग्री मंत्री को बहुत बहुत हार्दिक बदाई रहता हूँ किसी कांग्रेसी ने एक बार भी आरक्षन विजय के बारे में एक शब्द नहीं कहा क्योंकि यह बाबा साब आमेजगर के नाम से चिड़ते हैं इन्होंने ना उनके लिए कुछ किया और ना उनके आरक्षन के समर्थन में एक शब्द बोला इनके स्वभाव में ही नहीं आ आरक्षन के समर्थन में नहीं बोला और आज भी हम उसके बाद दूसरी पीड़ी के लोहों पर आते हैं जब 1951 में जन्संग की स्थापना होई और 1903 में माननी हैं सरगी या शामा प्रसाद मुखर्जी जो हमारे स्द्धा पुरुश हैं उन्होंने का एक देश में दो अफ्तारी हुई उनको कुर्बानी देनी पड़ी दो प्रधान और दो निशान को खत्म हो गए पर दो विधान का जो आखरी कील है वह आज उस ताबूत पे गड़ रहा है और हम सबों को फक्र है कि हम तीसरी पीड़ी के रूप में उसके हिस्से हैं जिसने या सब आखरी क कील हमारी ताबूत पे मारा अध्यक्ष महोदे आखरी कील आख विधान आख ने जो कश्मीर के खिलाफिया उस पे डाला है और आज से पूरा भारत सही माने में एक हो चुका है और अध्यक्ष महोदे आज मैं उन सभी को भी 1992 की कश्मीर यातरा के रूप में याद दिलाना चाहूंगा ना उनने सभ बानबे के आप सुने मदब बिल्कुल आपके उपर ये आखरी कील होगी याद रखिए आज आप जो विरोध किये हैं आपको पूरे हंदुस्तान में कहीं एक वोट भी नहीं मिलेगा इस बात को याद रखिएगा अध्यक्ष महोदे आज मैं उन चाहूंगा जिसका पूरा का पूरा आयोजन का बीड़ा मानियव आज के प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने उठाया था और हमारे चंपारन के जब कारे करता हूं पांच मिनट में एक मिनट में मैं खत्म करता हूं जब रखुनात मंदिर गया थे कि केवल 35 लो हमें वहाँ पर प्रमोज शंकर सिंग जो अभी मेरे तत्काली नद्रक्स है जब का कि हमें भी कश्मीर वेजिये तो गया कि तुम लोग कैसे बियारी हो कि अटल बियारी को एक बार शामा प्रसाद जीने जाने नहीं दिया और आज जोशी जाने नहीं दे रहा है तुम सब म दिखा हुआ है कि यह टेंपोररी टांजिशनरी और स्पेशल प्रोविजन के लिए है इस धारा की समापती के लिए इतने वर्शों तक हम लोगों को इज़ार करना पड़ा और यह हमारे दिल में अगर हमारे आत्मा में नहीं होता तो हम चादे तो पिछले वार भी ला सकत है और अंतिम बात मैं हरियों पवार जी के चार लाइनों से ख़स्म कराना चाहता हूं कि आज जो दो साल पहले उन्होंने कहा था कि दुनिया को एहसास कराओ हम निड़ने ले सकते हैं हम भी इतों का उत्तर अपत्तर से दे सकते हैं अब तो वक्त बदलना सीखो डरते डरत जीने का दुनिया को एहसास कराओ चपन इंची सीने का और आज जाकर चपन इंची सीने का एहसास हुआ है आपका बहुत बहुत धन्यवादा जैक्स महोंदेव करें